संबल में आगरा मुरादबाद नेशनल हाइवे पर बहजोई कोतवाली शेत्र गाव बबनीटा में टायर पंचर लगाने वाले 55 वर्षी बुजूर्ग को एक सांड ने पीछे से उठा कर पटक दिया जिसे बुजूर्ग की मौके पर ही मौत हो गए बुजूर्ग की मौत से परिवार में कोहराम मच गया सुचना पर पहुंचे पुलिस ने शौग को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेंज दिया वही बाद में शौग को लेकर बहरजूई मुख्याले पहुंचे ग्रामीडों ने रास्ते को लेकर हंगामा कर दिया मतादे कि शमशान घाट पर जाने वाले रास्ते पर ग्रामीडों ने घर बना रखे हैं जिसकी वज़ा से शमशान घाट पर जाने का रास्ता नहीं मिलता है ग्रामीडों के हंगामे के बाद प्रशासन ने समस्या का जल समधान कराने का आश्वासन दिया तो वही जैसे ही वो सुनवाई पूरी हो जाएगी और उसके बाद पूने के बाद जर्मीने आएगा, उससे एक्जिट कर दिये जाएगा, और वो रास्ता में छोटा है, तो अभी एंडेवल हाई को डिसीजन के एकरम में कुछ करने पाएगे, लेकिन जैसे ही दोबारा डिसीजन यह पूरा मामला ग्राम बगनेटा का है, यह बगनेटा में यह गंजे की जर्मीनों पर कुछ ग्राम गास ही होना है, अपने अवेद मकान बनाती है, जिससे तीछे देड़ सो परिवार आने जाने के लिए परेशान है, अब उनके करने कोई मुर्टी हो जाती है, तो यह ब पर आने में इनका सहय योग कर रही है, वही पुरानी पेंशन बहाली को लेकर एक जूट हुए राज्ची करमचारी, बीएसे कारियाले से कलेक्टर तक आक्रोष मास निकाला, बतादे पुरानी पेंशन बहाल करने की मांग को लेकर नारे बाजी, वन नेशन वन पेंशन कि जाने की मांग उठाई सरकार पर लगाया वादा खिलाफी का आरो अटेवा पेंशन बचाओ मंच के निरतत्व में निकाला गया यह आक्रोश मार्श बतादे यह वान नेशन वान पेंशन की मांग उठाई जा रही है इसके लिए यह मार्श निकाला गया है यह अबडेट खिलाफी का आरोब भी लगाया गया है कहना है कि सरकार ने वादा खिलाफी की अटेवा पेंशन बचाओ मंच के अंडरतत्व में यह मार्श निकाला गया है जालों से यह अपडेट आपको प्तारे जहां पुरानी पेंशन बहाली को लेकर एक चुट होकर सभी राजिक अर मुख्याले पर अंडूलन को निकाला गया जैसा कि आप सभी लुग विद्धत हैं कि पहले सरकार एंपियस लाई उसके बाद यूपियस लाई लेकिन सक्षक करमचारी किसी भी दसा में उसको सुईकार नहीं कर रहे हैं हम लोगों की केबल एक ही मांग है हम में हुँ बहु परानी पैंसन चाहिए आप देख रहाए है कि पैंसन के नुकसान हम लोगों को कितने उठाने पड़ रहा है किसी को बारा सो कहः को फंदरा सो किसी को दो जार पैंसन वर यह बढ़ापे में हम लोगों का जीवान आपन उससे नहीं होगा अटेवा एनम ओपीएस के रास्ट्री आवाहन पर 26 सितंबर को पूरे देश में जिला मुख्यालेओं पर एनपीएस यूपीएस नीजी करण आक्रोश रैली का कारिक्रम रखा गया मत्रों में ये कारक्रम जिलाध्यक श्री प्रदीपिका फौसदार के इनृतत में बाइक रैली के रूप में जिला सिक्षा और प्रसिक्षन संस्थान से प्रारम होकर टाउन्शिप वेटरनिटी कॉलेज का चहरी होते हुए कलेक्टर परिशन में समपन हुआ उसके बाद प्रदान मंत्री और मुख्यमंत्री को संबोधित ग्यापन जिलाधिकारी के माध्यम से दिया गया हजारों के संख्या में सिक्षक करमचारी अधिकारी बाइक पर हाथों में नारे लिखे तख्तिया लेकर कलेक्टर पर प्रदर्शन करने लगे उनकी मांग है क की नई पेंशन को बंद किया जाए और पुरानी पेंशन विवस्था को बहाल किया जाए जिला संरक्षक शैलींद्र कुमार यादों ने बताया कि हम अटेवा के बैनर तले अपना अंदोलन पुरानी पेंशन के लिए चला रहे हैं वरिश रुपा ध्यक्ष कप्तान सिंग न हमें बल्कोल ूप्येस ही चाहिए पुरानी पेंशन चाहिए एक मांग एक्स कर देश के ने दा चार शौर पस्पश पीनशन ले रहा है और हमें को नोग चाहरा प्सके उत्तरा कारा कशृष झाल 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 झाल